Hello everyone, welcome to my YouTube channel math with Reena ma'am. कैसे हैं आप सब? होप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम अपने ratio and proportion की थर्ड क्लास करेंगे, जिसमें हम जो हमारी टाइप फोर थी, जो हमने अपनी सेकंड और फर्स्ट क्लास दोनों में पढ़ा था, उसके उसके कुछ क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद हम अपनी टाइप फाइव करेंगे। ठीक है, आज की क्लास में हम एक छोटा सा रिवीजन करेंगे जो हमने कल और परसों की क्लास में किया था। उसके बाद हम अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास।
सबसे पहले देखो हमारी टाइप वन थी, जिसमें हमने ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी में से जब भी कोई तीन संख्याएं दे रखी हो और चौथी संख्या हमसे पूछ ले तो कैसे निकालते हैं, वो हमने इस टाइप में पढ़ा था। कैसे पढ़ा था? ये इन दोनों की गुणा बराबर होती है इन दोनों की गुणा। ठीक है, ये हमने पहली टाइप पढ़ी थी। दूसरी टाइप में हमने क्या पढ़ा था, जब तृतीय अनुपात निकालना हो, जैसे ए अनुपात बी अनुपात सी, ठीक है, जब ये तीन चीज में से सिर्फ दो दे रखी हो और तीसरी हमसे पूछ ले तब कैसे निकालेंगे, तो हमने ये वाली टाइप पढ़ी थी। हमारी सेकंड टाइप जो हमने किससे रिलेट कर ली थी, हमारी फर्स्ट टाइप से ही हमने इसको भी रिलेट कर लिया था। कैसे कि ए अनुपात बी समानुपात बी अनुपात सी लिख लेंगे इसको, ये और ये इक्वल होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा था, जब ए अनुपात बी, बी अनुपात सी, सी अनुपात डी देकर ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी हमसे पूछ लें तो कैसे निकालेंगे, ठीक पास वाली संख्याओं को रिपीट करके लिख देंगे, गुणा कर देंगे, हमारा ये वाला अनुपात आ जाता है। ठीक है, आज की क्लास में हम टाइप फोर से क्वेश्चन करेंगे। टाइप फोर हमारी क्या थी, ये देखो, जब दो तीन संख्याएं, देखो जब दो या तीन संख्याओं का अनुपात और गुणनफल, जैसे अनुपात तो कंपलसरी है, दिया मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, इसके अलावा क्या दे सकता है, गुणनफल दे सकता है, जोड़ दे सकता है या फिर अंतर दे सकता है, तब हम कैसे निकालेंगे। आज की क्लास में इससे रिलेटेड ही हम कुछ क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम टाइप फाइव भी करेंगे। ठीक है, वो हम जब क्वेश्चन हमारे टाइप फोर के हो जाएंगे उसके बाद ही हम टाइप फाइव के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, दो संख्याओं के मध्य दो अनुपात तीन का अनुपात है, दोनों संख्याओं का गुणनफल चौवन हो तो वे संख्याएं ज्ञात करो। तो यहाँ पे देखो ए और बी अनुपात कितना दे दिया, दो अनुपात तीन। ठीक है, दोनों की गुणा यानी कि ए बी हमें क्या दे दिया, फिफ्टी फोर। अब सबसे पहला काम हमें क्या करना है, दोनों को लगाना है एक्स। ठीक है, अब चाहे हमें जोड़ दे रखा है, गुणा दे रखी है, घटा दे रखा है, जो हमें दे रखा है वो हम इस पे ऑपरेट कर देंगे। अब हमें क्या दे रखा है, गुणनफल यानी कि गुणा दे रखी है, तो इन दोनों की गुणा कर देंगे, तो दो एक्स गुणा तीन एक्स। ठीक है, एक्स को हमने साथ में रखना है, एक्स ऐसे नहीं कि दो तिया छः, छः एक्स लिख दिया, नहीं, एक्स हमारा यहाँ पे भी है, एक्स हमारा यहाँ पे भी है, तो दोनों को साथ साथ लिखते रहेंगे। ये हमारा किसके बराबर आ गया, सिक्स एक्स स्क्वायर, जो हमारा किसके बराबर दे रखा है, फिफ्टी फोर के बराबर दे रखा है। एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, फिफ्टी फोर बटा छः, क्या आ गई, नौ। तो यहाँ से हमारी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, तीन। अब क्या निकालना है, दोनों संख्याएं निकालनी है, तो एक्स की वैल्यू इसमें पुटअप कर देंगे तो दोनों संख्याएं क्या आ जाएंगी, छः और नौ, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में, ठीक है। तो यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, दो संख्याओं के मध्य तीन अनुपात पाँच का अनुपात है, दोनों संख्याओं का गुणनफल इक्कीस सौ साठ हो तो उनमें से छोटी संख्या क्या होगी। यहाँ पे देखो सेम वही हमें दे दिया, ए अनुपात बी, क्या तीन और पाँच, ठीक है। क्या करना है, दोनों तरफ लगाना है हमें एक्स, गुणा करनी है तो पंद्रह एक्स स्क्वायर बराबर किसके बराबर हो गया, इक्कीस सौ साठ के बराबर। एक्स स्क्वायर निकालेंगे तो किसका हो जाएगा, इक्कीस सौ साठ बटा पंद्रह, ठीक है। पंद्रह से काटेंगे, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह चौके साठ, कितना आ गया एक सौ चौवालीस। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, बारह। बारह को इससे गुणा कर देंगे, बारह को इससे गुणा कर देंगे। अब हमसे क्या पूछा है, छोटी संख्या, तो छोटी तो हमेशा छोटे अनुपात वाली संख्या ही होगी, तो बारह गुणा तीन छत्तीस हमारी आ जाएगी छोटी संख्या, ठीक है। तो कौन से ऑप्शन में है हमारे, फर्स्ट ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Question number three, सात सौ आठ रुपये को ए अनुपात बी अनुपात सी में इस प्रकार बांटा जाता है। देखो यहाँ पे किसमें सात सौ अस्सी रुपये हमें दे दिए, किन में बांटना है, ए बी और सी में बांटना है। किस अनुपात में, वो हमें आगे दे रखा है। जहां पे ए और बी का अनुपात तो क्या दे दिया, एक अनुपात दो, बी और सी का अनुपात क्या दे दिया, तीन अनुपात चार। तो सबसे पहला काम हमारा क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी निकालेंगे तभी तो राशि का बंटवारा होगा, है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ए अनुपात बी अनुपात सी निकाल लेते हैं। यहाँ पे क्या दे रखा है, ए अनुपात बी क्या दे रखा है, एक अनुपात दो, ठीक है। आगे की जगह को खाली छोड़ देंगे, ऐसे ही किया था हमने। बी अनुपात सी क्या दे रखा है, तीन और चार, तो दो इधर रिपीट हो जाएगा, तीन इधर रिपीट हो जाएगा, तो क्या आ गया, तीन छः और आठ। अब क्या निकालना है, सी का हिस्सा ज्ञात करूं। तो टोटल रुपया कितने हैं, सात सौ अस्सी रुपये। अनुपात में वैल्यू कितनी है, टोटल ऐड कर लेंगे, आठ और छः चौदह और तीन सत्रह, ठीक है। और किसका हिस्सा निकालना है हमें, सी का हिस्सा निकालना है। तो सी का हिस्सा निकालेंगे तो सी का अनुपात कितना है, आठ, तो गुणा आठ, ठीक है। सत्रह चौके अठहत्तर, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस रुपया आ गया सी का हिस्सा। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन में नहीं है, लेकिन इसका आंसर आएगा तीन सौ बीस रुपये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर।
यहाँ तक हमने तीन क्वेश्चन किए, तीनों ही हमारे गुणा के सवाल थे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, दो क्वेश्चन हमारे गुणा के थे और ये जो पीछे क्वेश्चन किया क्वेश्चन नंबर थ्री, ये हमारा जोड़ का सवाल था, जो हमारे जोड़ दे रखा था, तीनों का अनुपात दे रखा था और उनकी जो अमाउंट था वो दे रखा था। अब ये क्वेश्चन देखो, यहाँ पे भी हमारा फिर से गुणा का सवाल आ गया है ना, गुणनफल दे रखा है, क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी। यहाँ पे क्या है, तीन संख्याएं दे दी, ठीक है, तीन क्या, पाँच, छः और सात। तो सबसे पहला काम हमारा क्या है, एक्स लगाना है सबके, तो एक्स लगा दिया हमने, ठीक है। अब क्या करना है, सब क्या क्या दे रखा है, गुणनफल, गुणनफल है यानी कि तीनों की करनी है गुणा। तो पाँच छिक्के तीस, तीन सत्ते इक्कीस, तो दो सौ दस एक्स क्यूब, यहाँ पे स्क्वायर नहीं आएगा, तीन बार एक्स है, एक दो और तीन, तो एक्स क्यूब आएगा, ठीक है। बराबर है किसके बराबर है, छप्पन सत्तर के बराबर, ठीक है। एक्स क्यूब क्या आ जाएगा, पाँच सौ सड़सठ बटा दो सौ दस, ठीक है। जीरो से हमारा कट गया जीरो, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस, तो कितना आ गया एक्स क्यूब हमारा, कितना आ गया सत्ताईस। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारी कितनी आ जाएगी, तीन। अब देखो यहाँ पे क्या निकालना है, तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो, सबसे बड़ा अनुपात किसका है, सी का, तो सबसे बड़ी संख्या भी किसकी होगी, सी की होगी। तो सात गुणा तीन हमारी सबसे बड़ी संख्या कौन सी आ गई, इक्कीस, ठीक है, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, थर्ड ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Question number five, किसी व्यक्ति की आय और व्यय ग्यारह अनुपात दस में है। तो यहाँ पे देखो आय और व्यय का अनुपात दिया है हमें, थोड़े थोड़े क्वेश्चन डायरेक्ट हमसे नहीं पूछते, ठीक है, कि ऐसे सीधी गुणा दे दी, सीधा जोड़ दे दिया, सीधी घटा दे दी। यहाँ पे देखो सीधा दिख रहा है कि आय यानी कि इनकम, वह हमने जो पैसे खर्च किए दोनों को घटाएंगे तो हमारी बचत आएगी। तो यहाँ पे जो सवाल है ये घटा वाला सवाल है, अंतर वाला सवाल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आय और व्यय का अनुपात क्या दे दिया, ग्यारह अनुपात दस। यदि प्रति वर्ष वह, यहाँ पे क्या है प्रति वर्ष, तो ये जो आय और व्यय का अनुपात है ये भी क्या है प्रति वर्ष का अनुपात है, ठीक है। यहाँ पे देखो अब प्रति वर्ष वह नौ हजार रुपये की बचत करता है। अब देखो आय और व्यय, आय कितनी है ग्यारह और व्यय कितना है दस। अब यहाँ पे देखो ये ग्यारह एक्स ये दस एक्स, इन दोनों का अंतर हमारा कितना है, यानी कि हमारी बचत कितनी है अनुपात में एक एक्स, तो एक्स के बराबर वैल्यू कितनी है नौ हजार रुपये। तो सबसे पहला काम तो हम उसकी वार्षिक इनकम निकाल लेंगे, वार्षिक इनकम निकालेंगे क्योंकि यहाँ पे हमसे क्या पूछा है, मासिक इनकम पूछा है, मासिक आय हमसे पूछा है, लेकिन हमारा जो ये अनुपात है ये वार्षिक में दे रखा है, तो पहले वार्षिक निकालेंगे उसके बाद हम मंथली निकालेंगे। मंथली कैसे निकालेंगे, बारह से उसको भाग दे देंगे, तो ग्यारह गुणा नौ हजार बटा बारह, ठीक है, ऐसे कर लेंगे। अब बारह से इसको काट देंगे, बारह के बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, सॉरी, ठीक है, पहले एक बार गुणा कर लेते हैं, ठीक है, बाद में काट लेंगे इसको। निन्यानवे हजार, ठीक है, निन्यानवे हजार आ गई हमारी वार्षिक आय। लेकिन हमें यहाँ पे कितनी आय चाहिए, हमें यहाँ पे मंथली आय चाहिए, मंथली आय चाहिए तो इसको बारह से भाग कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, आठ हजार दो सौ पचास रुपये आ जाएगी हमारी मंथली इनकम, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, फोर्थ ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। ए और बी की आयों का अनुपात पाँच अनुपात छः है। देखो दोनों की आय दे दी हमें, यदि ए को बी से ग्यारह सौ रुपये कम मिलते हैं, यहाँ पे क्या दे दिया, ए को बी से ग्यारह सौ रुपये कम मिलते हैं तो उनकी कुल आय क्या है। यहाँ पे देखो ए और बी क्या दे दिए, पाँच अनुपात छः, यानी कि पाँच एक्स और छः एक्स। अब यहाँ पे देखो दोनों का अंतर कितना है, वैसे तो एक्स का, यहाँ पे बी ए है जो बी से कितना कम है, एक एक्स है ना, दोनों का अंतर के बराबर ही कम है, तो एक्स के बराबर हमें कितने रुपए दे दिए, ग्यारह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये कम मिलते हैं ए को। अब देखो टोटल पूछा है हमसे, टोटल क्या, दोनों की कुल आय क्या है, तो कुल आय का अनुपात कितना है, ग्यारह एक्स, एक एक्स की वैल्यू कितनी, ग्यारह सौ, तो ग्यारह का करेंगे तो ग्यारह का कितना आ जाएगा, ग्यारह का स्क्वायर कर देंगे एक सौ इक्कीस और दो जीरो, तो बारह हजार सौ रुपये आ गया हमारा टोटल इनकम, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. Question number seven, A B और सी का मासिक वेतन दो अनुपात तीन अनुपात पाँच में है। यदि सी को ए से बारह हजार रुपये अधिक मिलते हैं तो बी की वार्षिक वेतन ज्ञात करो। यहाँ पे देखो मासिक वेतन का हमें अनुपात दिया है, ये चीज ध्यान रखनी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ए अनुपात बी अनुपात सी कितने, किस अनुपात में है, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच में है, यानी कि ए की इनकम दो एक्स, बी की इनकम तीन एक्स और सी की इनकम पाँच एक्स, ठीक है। अब देखो सी को ए से बारह हजार रुपये अधिक, तो सी को अनुपात में कितने ज़्यादा मिल रहे हैं, तीन एक्स, है ना। यहाँ पे ए को मिल रहे हैं दो एक्स, सी को मिल रहे हैं पाँच एक्स, तो सी को कितने ज़्यादा मिल रहे हैं, तीन एक्स, और रुपयों में कितने ज़्यादा, बारह हजार ज़्यादा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चार हजार रुपये, है ना। एक्स की वैल्यू आ गई हमारी यहाँ पे चार हजार रुपये। अब देखो क्या पूछा है, बी का वार्षिक वेतन ज्ञात करो, तो बी का मासिक वेतन कितना है, तीन एक्स, तो पहले सबसे पहले तो मासिक वेतन निकाल लेते हैं, तो तीन गुणा चार हजार है ना, क्योंकि यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी है चार हज़ार, और हमें मासिक नहीं निकालना, वार्षिक निकालना है। तो वार्षिक निकालना है तो बारह से गुणा और कर देंगे। तो यहाँ पे देखो तीन चौके बारह, बारह और बारह एक सौ चौवालीस, और तीन जीरो आगे लग जाएंगे तो एक लाख चौवालीस हजार रुपये बी का वार्षिक वेतन आ जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। ए बी और सी का अनुपात एक अनुपात छः अनुपात सात है, वह ए तथा ए और सी को कुल वेतन सोलह हजार रुपये है, तो बी का वेतन ज्ञात करो। यहाँ पे देखो क्या दिया है, ए अनुपात बी अनुपात सी है जो कितना है एक अनुपात छः अनुपात सात। तो सबसे पहला काम क्या, एक्स लगाना है। देखो यहाँ पे हमने सारी तरह के क्वेश्चन कर लिए, जोड़ वाले भी कर लिए, घटा वाले यानी कि अंतर वाले भी कर लिए और गुणा वाले भी कर लिए, ठीक है। यही हमें दिया मिलेगा। जो भी ये वाली टाइप है इसमें सिर्फ इसी तरह के क्वेश्चन होंगे जहाँ पे या तो अंतर दिया होगा या सबकी आय का जोड़ दे देंगे या गुणा दे देंगे, इस तरीके से ही हमें सवाल देखने को मिलेंगे इस टाइप में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या दिया है, ए और सी का कुल वेतन यानी कि ए का वेतन और सी का वेतन, टोटल वेतन कितना हो गया, एक एक्स इसका, सात एक्स इसका, आठ एक्स। आठ एक्स के बराबर वैल्यू कितनी दे दी, सोलह हजार रुपये, तो सोलह हजार लिख लेंगे। तो एक्स की वैल्यू हमारी यहाँ से क्या आ जाएगी, दो हजार, ठीक है। अब पूछा क्या पूछा है, बी का वेतन ज्ञात करो। बी की वैल्यू कितनी, छः एक्स, तो छः गुणा दो हजार, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, बारह हजार रुपये, ठीक है। बी की ही हमसे पूछी थी, तो कौन से ऑप्शन में है हमारे, फर्स्ट ऑप्शन में है। तो जो टाइप फोर थी हमारे बहुत इजी इजी क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन बहुत बार हमारे एग्जाम में आते हैं इस तरह के क्वेश्चन, तो इस टाइप को भी अच्छे से करना है। हमारे हमने तीनों तरीके के क्वेश्चन कर लिए, जोड़ वाले भी कर लिए, अंतर वाले भी कर लिए और गुणा वाले भी सवाल कर लिए। अगर फिर भी आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, हम कल की क्लास में और एक आध क्वेश्चन कर लेंगे इस तरह के, ठीक है। चलिए अब हमारे हम अपनी नेक्स्ट टाइप देखते हैं, टाइप फाइव। टाइप फाइव में हमारा क्या आएगा, जब प्रत्येक पद में कुछ जोड़ा या घटाया जाए तो अनुपात में क्या अंतर पड़ेगा। इस तरीके के क्वेश्चन हमें दिए मिलेंगे। या तो हमसे ये पूछ लेंगे कि क्या जोड़ा जाए कि अनुपात ये से ये हो जाए, या फिर इतना जोड़ देंगे तो अनुपात में क्या अंतर पड़ेगा। ये दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। क्या कौन कौन से बताए मैंने आपको, या तो जैसे मान लो अनुपात दे दिया कोई भी, ए ए अनुपात बी हमें दे दिया, मान लो एक अनुपात दो। अब हमसे क्या बोल देंगे कि अगर प्रत्येक पद में सात जोड़ा जाए, सात जोड़ा जाए तो नया अनुपात क्या हो जाएगा। इस तरीके के क्वेश्चन बन जाएंगे, है ना। या फिर जैसे कि मान लो अनुपात दे दिया, एक संख्या दे दी, या फिर नया अनुपात दे दिया, ये पूछ लिया कि क्या जोड़ा है, ठीक है। ये वाली संख्या न दे के नया अनुपात दे दिया और ये वाली संख्या हमसे पूछ ली, तो इस तरीके के क्वेश्चन बनेंगे। आगे टाइप करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सात अनुपात तेरह में प्रत्येक पद में क्या जोड़ना चाहिए कि नई संख्याएं दो अनुपात तीन में हो जाएं। तो यहाँ पे देखो सात अनुपात तीन तेरह हमें दे रखा है। अब क्या क्वेश्चन है, प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए। तो मैंने देखो आपको बताया था कि दो तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे, या तो हमें संख्या दे देंगे कि ये जोड़ने के बाद क्या अनुपात हो जाएगा, ठीक है, ये वाला। और अब यहाँ पे क्या दिया हमें कि सात अनुपात तेरह में क्या जोड़ें कि हमारा नया अनुपात दो अनुपात तीन हो जाए। तो अब क्या करेंगे, सात बटा तेरह प्लस एक्स, क्योंकि प्रत्येक पद में ऐड करना है हमें, ठीक है, तो सात एक्स बटा तेरह प्लस एक्स, और नई संख्या हमारी क्या बन गई, दो बटा तीन। जो अनुपात होता है दो अनुपात तीन है जैसे, तो वो हमारा सीधा सीधा अगर उसको हम भिन्न में बदलें, ratio में बदलें, ये वाली चीज़ तो हमारी ये आती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो तीन की इधर ला के गुणा कर देंगे, इक्कीस प्लस तीन एक्स, और ये वाली उधर जाके गुणा हो जाएगी तो छब्बीस प्लस दो एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखो x को इधर लेके आएंगे तो x बराबर है पाँच, ठीक है। अब क्या आ गया, x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, पाँच, और यही हमें निकालनी थी कि क्या जोड़ना चाहिए। तो हमने क्या माना था, x जोड़ देंगे, तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, पाँच, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में, ठीक है। इसी तरीके के हम आगे और क्वेश्चन करेंगे ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए कि जब क्या जोड़ा जाए या क्या घटाया जाए तो कैसे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। उनचास अनुपात अड़सठ के प्रत्येक पद में क्या जोड़ना चाहिए कि नई संख्याएं तीन अनुपात चार में हो जाएं। सेम पीछे वाला क्वेश्चन ही हमें दिया है कि एक अनुपात दे दिया, उसमें पूछ लिया कि प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए। यहाँ पे देखो प्रत्येक पद में दिया है, आगे क्या टाइप आएंगे कि पहले वाले पद में या दूसरे पद में क्या जोड़ा जाए, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आएंगे, लेकिन अभी क्या है प्रत्येक पद वाली टाइप हमारी कर जो हम कर रहे हैं अभी, ठीक है। अब यहाँ पे सेम हमने क्या करना है, उनचास प्लस एक्स बटा अड़सठ प्लस एक्स, है ना, और हमारा क्या है तीन बटा चार, गुणा कर देंगे उधर जाके, चार नी में छत्तीस, चार चौके सोलह और तीन एक सौ छियानवे प्लस चार एक्स बराबर है, ये इधर जाके गुणा हो जाएगा, छः ती छः तीन अट्ठे चौबीस, दो तीन छः अट्ठारह और दो बीस, दो सौ आठ प्लस तीन एक्स, एक्स ला के इधर घटा देंगे तो एक्स बराबर है दो सौ आठ माइनस एक सौ छियानवे, तो क्या आ जाएगी हमारी वैल्यू, बारह हमारी आ जाएगी वैल्यू, ठीक है। हमारे कौन से ऑप्शन में है, किसी भी ऑप्शन में नहीं है, लेकिन हमारा इसका आंसर क्या आएगा, ट्वेल्व, ठीक है। दो सौ आठ माइनस एक सौ छियानवे कितना आ जाएगा, बारह। यही हमसे पूछा था कि इसमें क्या घटाएं कि हमारी जो ये जो वैल्यू है ये इस अनुपात में चेंज हो जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री।
दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात नौ है, प्रत्येक पद में नौ जोड़ देने पर उनका अनुपात सोलह अनुपात सत्ताईस हो जाता है, तो दोनों में से एक संख्या ज्ञात करो। देखो ऊपर जो हमने दो क्वेश्चन किए उसमें क्या था कि ये वाला अनुपात और ये वाला अनुपात हमें दे रखा था और ये वाली संख्या हमें निकालनी थी। अब लेकिन क्या किया, हमें तीनों चीज़ें ही दे दी, हमें ये वाला अनुपात भी दे दिया, ये वाला अनुपात भी दे दिया और ये वाली संख्या भी दे दी, और हमसे संख्या पूछी है, तो इसमें कुछ करने का जैसे है ही नहीं, क्या हमें सिर्फ संख्या निकालनी है। तो सेम जैसे हमने पीछे किया वैसे ही करना है हमें सवाल को। क्या पाँच बटा नौ है ना, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच एक्स और नौ एक्स लिख लेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना ये वाली संख्या तो हमें दे रखी है और ये वाली संख्या ही निकालनी है हमें। जैसे ए अनुपात बी पाँच अनुपात नौ में है, तो हमें संख्याएं निकालनी है, तो हम संख्याओं को वेरिएबल में मानेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो समझने का था वो सिर्फ इतना ही था कि हमें x कहाँ कहाँ पे लेना है। तो हमें x कहाँ पे लेना है, जहाँ पे जो संख्या हमें निकालनी है वहाँ पे हमें x लेना है। और यहाँ पे क्या निकालनी है, संख्या निकालनी है। तो संख्या निकालनी है तो हम संख्या में ही वेरिएबल लेंगे और वहीं पे हम x लगाएंगे। तो संख्याएं क्या है, पाँच अनुपात नौ में है, तो हमारी संख्या क्या हो जाएंगी, पाँच एक्स और नौ एक्स। अब पाँच एक्स और नौ एक्स में हमने क्या जोड़ा है, प्रत्येक पद में नौ जोड़ा है, तो नौ जोड़ा है तो नौ जोड़ देंगे, है ना। और ये किसके बराबर आ गया, सोलह बटा सत्ताईस के बराबर आ गया। अब सत्ताईस की गुणा इधर जाके कर देंगे और सोलह की गुणा उधर जाके कर देंगे। यहाँ पे हमें क्या करना है, सत्ताईस को इधर लाके गुणा कर देंगे और इसको इधर लाके गुणा कर देंगे। तो सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस एक्स प्लस दो सौ तैंतालीस, है ना, और इधर लाके गुणा करेंगे तो एक सौ चौवालीस एक्स प्लस एक सौ चौवालीस। अब चौवालीस इसको एक सौ पैंतीस एक्स को इधर लाके घटा देंगे, इसको इधर लाके घटा देंगे, तो नाइन्टी नाइन बराबर है नौ एक्स, और एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ गई, इलेवन। अब क्या निकालना है हमें, दोनों में से एक संख्या निकालनी है बस। तो पहले तो दोनों संख्याएं निकाल लेते हैं, जो हमारे ऑप्शन में वो आंसर हो जाएगा। पहली संख्या है पाँच एक्स, तो एक्स की वैल्यू है ग्यारह, तो पचपन और ये नाइन्टी नाइन। अब यहाँ पे देखो जो हमारे ऑप्शन में है वही हमारा आंसर इन दोनों में से, तो इनमें से कौन सा आंसर है, फर्स्ट ऑप्शन। 99 हमारे ऑप्शन में है, 55 हमारे ऑप्शन में नहीं है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 99 हमारा सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। सेम हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, वैसा ही क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन में, तो ए और बी हमारे किस अनुपात में है, दो और तीन में। लास्ट में सबसे पहले देख लो क्या निकालना है, संख्या निकालनी है, यानी कि संख्या में वेरिएबल मानना है। तो संख्या में वेरिएबल मानेंगे तो दो एक्स और तीन एक्स। यदि प्रत्येक पद में पाँच जोड़ा जाए तो दो एक्स प्लस पाँच बटा तीन एक्स प्लस पाँच, जो बोल रखा है वो साथ साथ करते जाएंगे, is equal to, तो नया अनुपात क्या हो गया, पाँच अनुपात सात, तो पाँच बटा सात, ठीक है। अब आगे देखो क्या पूछा है, बड़ी संख्या में निकालनी है। तो सबसे पहले तो हम इसको x की वैल्यू निकालेंगे, सात दूनी चौदह एक्स प्लस सात पंजे पैंतीस, ये इधर आके तीन पंजे पंद्रह एक्स प्लस पापा पच्चीस, एक्स इधर आ जाएगा, ये इधर आके घट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई दस। अब क्या निकालना है, बड़ी संख्या निकालनी है, तो छोटी संख्या तो हो गई बीस, बड़ी संख्या तीस। कौन सी संख्या पूछी थी, बड़ी पूछी थी, तो बड़ी क्या होगी तीस, जो हमारे कौन से ऑप्शन में है, थर्ड ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Question number five, दो सौ छियासी विद्यार्थियों वाले एक विद्यालय में लड़के तथा लड़कियों की संख्याओं का अनुपात आठ अनुपात पाँच है। यहाँ पे देखो लड़के दोनों के अनुपात की संख्या दे दी और यहाँ पे आठ अनुपात पाँच में दोनों की लड़के और लड़कियाँ दे दी, यानी कि यहाँ पे क्या है, लड़के और लड़की किस अनुपात में है, आठ अनुपात पाँच में है। नया क्या निकालना है हमें, नया अनुपात निकालना है, तो नया अनुपात निकालना है यानी कि यहाँ पे क्या कर लेंगे, पहले तो आठ एक्स और पाँच एक्स की मान लेंगे दोनों। और क्या बोला है, अगर बाईस अन्य लड़कियाँ और ऐड हो जाएँ, देखो ये टाइप जब हमने शुरू करी थी उसमें मैंने क्या बोला था, यहाँ पे तो क्या बोला है प्रत्येक पद में कुछ ना कुछ जोड़ा जाए, लेकिन यहाँ पे क्या है सिर्फ लड़कियों में जोड़ना है, यहाँ पे सिर्फ एक पद में हमें जोड़ना है। तो यहाँ पे क्या है लड़कियों में क्या जोड़ना है, लड़कियों में बाईस को जोड़ना है और नया अनुपात हमसे पूछा है। ये क्वेश्चन आप खुद करना है, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इसको हम कल की क्लास में करेंगे और इस तरह के और भी क्वेश्चन करेंगे इस टाइप में, ठीक है। आपको अगर आप आज की क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करना न भूलें। Thanks for watching.